नरेशन के बाद topic आपका लिया जाएडा clause नरेशन मैंने आपको एक sentence दिया था गर करने के लिए कौन सा दिया था तो तर्टेचर साएड अचेट्च को दो हाएडा गर कहीं हो एक साएड गर्ण applause खर्माव बड़्क्स का लिएद्ट्च साएड है। कि यह बात करें हैं वही आदी क्यों बात कर रहें कोई समय स्या वोकर मुझे बता हो और यह सोच क्या है वर से कि बात ही करनी है तो बाहर बैट वाराम से यह ना कौन निकाल गई है सामती सब्सक्राइब दूप सेखने से अपने सार्रेक और मानसिक इसकोर्टी बढ़ती है नमबर दूपर साइन्सक्राइब बिटामिन दी बिलती है और नमर तीफरा एक बच्चाव दूपर दोनों जब बात करेंगे किसी किसी मुद्वे पर बात करेंगे तो उनके अंदर भीचार सक्ति बढ़ेगी यह चाहिए कैना चाल आउगम यह लाए तो फुर्दा गोर्व में लेटें दोनों बेट रहे तो बेचार सक्ति डाउन कि अधिक तरफ से कमाद लीगे निमंत्रण को रोन करो क्या वाप्त है अध्के रहो अध्के रहो आपको ही मिले आपको ही मिले आप तो घड़ेश्टी हो कि ध्यालेगे अधिक नम दीटा आप जाएं पूदेरी एंगी वहाँ नमदेबत द्यालें पोस्टिंग हो लाएगी भुश्ट थे वाद पूर स्कूरी को भुदर कराई करेंगे जो का इक पोस्टिंग होई यह बढ़ांगा बाई शुक्ते वाइज भॉद्रेसंग हो बढ़ांगा बाई यहां यहां देशान हमन्द करह एं तर्फ फॉद्कर्यव और आपका रहां जो आपको इसी विदिया के जी खेट के ढूंते हैं? किसी का मकाम अलिए जा हुए? कमरा चार पांच कुनते लिए पंक कामर ले जा? नहीं? वैसे कि कि आती ही, व्याशे सुश्चितना सकते हैं कि कमरा चार में पंक आठ नाद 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 कमरा एक पंक आठ है कोल्मिष्टरी दोकान दाखेबों दोकान एक पंख भीएस है इसका कोई मतलव लाथ यह साब दहत करें यह देबेट दिसको कें यह लड़का थासा कोदू खड़े खड़ें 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 यह तो अगटाओ अगटा कोरण अधरमेटा कि निए प्रवार्स को स्टार्ट हुआ था दिनके पेपर ने में चम्रही ते कसी था दिल साली है अब हुआ ये कि किसी ने से कह दिया या वो दिजी के सम्भाद सुनाता इसने कि गाय देड बकरी का दूद पीने से इरोटी में छोड़को सब जेंट मास अब हुआ यह सथ ना इम्मिन सिस्टम होता है मजबूर कि वह एक पार्मिन पर वक्त पचंड जाता है इंसान की सांस पूल जाती है खोड़ा पसंड ने को इम्मिन सिस्टम होता है और अपनी जो डबलू वी सी वाइट ब्लड सेल्स और आपी सी रेड ब्लड सेल्स होती है उसको बढ़ाने में वक्री का दूद सर्फ्रेश्च माना जाता है लेट लेट सोती है ने खरी के अंदर बाइलोग जीम पढ़ा होगा आपने पढ़ेंगे नहीं तो बविस्टम ने तो बढ़ा होगा है वेट सन्हें पढ़ा होगा है तो बेसे ने पढ़ाएगे मैं काई को ठानका का तो तो इस दो आ है यह जाए जाए जीतर जीत रहो शूगाफर देतें कि यह को बड़ी बात नहीं कि इसमान करने के लिए बात करने के लिए बहुत सारे facts हमारे पास हैं लेकिन फिर भी हमें ऐसे facts के बारे बात करने चाहिए जो हमारे देनिक जीवन में भी अजान करने हैं और नहीं स्टडी में भी काम भात यह इन फालती लिए और फालत्य की चीजह वह फोड़ को यह अपका sentence the teacher said to the student how many students are here in your class अध्यापक नहीं यह भी हो सकता है अध्यापिकाने मोमेट है दो वार्ड टीचर इंडिकेट्स बोट है दोनों जेंडर को बताता है मैस्कला और है मिल यानि कि पुरुष को भी और इस्थरी को भी लेकिन यहां आपको कोई परेशान नहीं है दा टीचर का क्या निक होगे द इसके बाद दूत्रा सब्द आता है यहां रिपोर्टिंग वर्ब सैट्टू यू विल चेंज इट इंटू तोल और इंटू आँइज आजगे और यू कहिए ज़िए चेंज अगें किसमद भादता होगे यहां कोई प्रॉब्लम यहां कोई प्रॉब्लम नहीं हो चीए अब आगे चलते हैं तो यहां लगाएंगे यहां क्योंकि यहां कोई यहां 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 होती इस जगह पर होता इस आएम वाज वर्फ एज है तू डज डिए यहां होते तो हम यहां इस यहां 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 कोई देखकर लेकिन डावन वैज सब यहां आप आया हुआ है जैसे आते हैं वैसे ही लिख दीजिए बटी वैब तू मेट अफस्ट लेटर इन स्मॉल वाइल राइटिंग इट एज एक कनेक्टर इंडेक्ट नरेशन वीकॉज यहां आपको इसका पहला अक्षर कैपिटल बड़ी अंग्रेजी में मिलेगा आपको यहां चोटी अनरीजी में लिखना है चोटी वर्ण वाला नहीं होती है क्या उसमें लिखना है ठीक है देखिए जिस प्रकार से आपने देखा होगा अपने यहां हिंदी चलती है हिंदी वासी है लेकिन हम यह आनकी पुर्दू पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं। उर्दू में भी हिंदी जैसे सब्द आते हैं अक्षर आते हैं जैसे कि हल्ट नाम Ne Eats कि एकषर आते हैं कि एकषड्य तरह पड़ा होगा है कि संस्क्रिश में इसे संस्क्रत पर पढ़ा हो गया संस्क्रत कर निया है कि एकष्मिन कोड़ा प्रिंगाल सांप और दोजन व्यक्ति में से किसी को चुनना पड़े सांप को चुनिये क्योंकि सांप एक वार काड़ता है तो यह संस्क्राइब हिंदी उर्दू इनमें जो अक्सर है वो लगवग लगवग समान है लेकिन जब इन सव्क्राइब हैं तो कुछ सब्सक्राइब से लिएगें हिंदी का निर्मान हुआ हैं इन सब्सक्राइब सब्सकाइब बासर जन्मी मानी जा सकते होंची तो लाइक दवी अंग्रेजी यूडियोपन इसका डवलपमेंट हुआ था अंग्रेजी का रोमन बासर फ्रेंच वासर जरमन बासर इन सभी का निर्माट एक बासरा से हुआ था लेटन बासर अपने कई बार पढ़ा होगा अपनी साइंस मे कि यह सब लेटिन बासा के भला ने उससे लिया गया है कि ऐसे ही ऐसे बहुत बासाएं हैं जिनका विकास अलग प्रकार से हुआ इंग्लिस की बात करते हैं तो मैं इस दिन बता दिया था आपको अंग्रेजी का विकास केवल जंगलों में हुआ था आम बोलचाल की बासा नहीं थी उस समय केवल लैटिन रोमन और फ्रेंच फ्रांसीसी बासा को आरेस्टोक्रेटिक फैमली के उत्टकुलीन लोग होते ते राज परिवार के लोगों होते ते वहीं इस बासा को लेटिन बासा को मोड़ते थे जबकि अंग्रेजी को केवल जंगलों में आदशी ल और ये वासा सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली वासा बन गई थी क्योंकि उन वासाओं को सीखने में बड़ी कटना ही होने लगी थी और अंग्रे जी को सीखने में कटना ही नहीं होने थी ये आसानी से सीखी जा सकती इसी के साथ साथ देशों में इंटरनेशनल ट्रेग अंतर राष्टे ब्यापार बढ़ते बढ़ते लोगों ने दूसरी वासा को सीखना परावन कर दी यहां का व्यक्ति संस्क्रत है हिंडी बोलता है यूरोपेन कट्रीज का व्यक्ति है वो यदि लैटिन वासा बोलता है व्यक्ति हिंदी को नहीं चीख सकता क्योंकि बहुत कठिन पड़ती है भी है हिंदी वासी व्यक्ति है वो लैटिन 1वासा को नहीं सीखता क्योंकि मो भी सीखனा परती इसलिए उन्हों ने शलिए अनको औरॉं यहां इन्होंने देखा था बैपार के साथ साथ राज करना भी शुरू कर दिया था लोगों से आपसी बाट सीदख अ क्या किया यहां करके हिंदी सीकh लेकिन जब उन्होंने बंगाल में सासंप्रारम किया था वंगाली शुक कर दिलند आप बिटेन जाओं तो कुछ सी बासा सीखेंगे ए रिधी शीख लेंगे बात खतम हो जाए लेकिन अंग्रेज होने बारत में आकर हिंदी शीख लेंगे तो बात खतम नहीं हुई है क्यों बंगाल को हिंदी जानता है नहीं है शिजा ना गए थे व्यापार करने दो मां को ह्नीज जानता है ना बंगाली राइब तक अल्गाले शीखने पड़े और लो कंदर के रहां पारी के रहना विज सम्टेंड में पांगे उन्हों ने इसीथ में लौंट मैंक्वालिए वासा की सिस्टम पांगु किया था इंडियन स्कूर्ट इस भाइज तो इंगेस आज भी अंग्रे जी भारत में ये कंपल सरी में से नियम से अंग्रे जी को केवल कैसी वासा बना दिया था कंपल अन्वारिये पढ़नी ही पढ़े आपको यह लग रहा होगा कि यह पढ़ रही हम यह पढ़ रहे हैं 1835 से चला रहा यह सिस्टम क्योंकि अंग्रेज़ों को सिस्टम था और 1947 के बाद कुछ आप जैसे अच्छे बिचारक हिंडी को मानने वालों ने इसका ब्रोद भी किया था कि अंग्रेजी को ना बढ़े हो और अगले 10-12 वरसों तक इसको थोड़ा डाउन किया गया था कि हिं हमारी साइन्स हमारी मेडिकल आगे नहीं पर सकती है इसलिए अंग्रेजी को सीखना ही पड़े है बद वी सुख रेस्पेक्ट आवर मदर चल लेकिर हमें हमारी मात वह साथ को सम्मान करना चाहिए इसलिए मैं आप तक रहा हम अंग्रेजी को ज्यादा ज्यादा श्यादा यहां चलते हैं हाउ यहां हाउ लिखा हुआ होता हम इसको लिख देते हैं लेकिन यहां लिखा हुआ है हाउ मैनी इस्टुडेंट्स तो आप हाउ मैनी को ने लिखोगे क्या लगाओ के कनेक्टर हाउ मैनी इस्टुडेंट्स यह धान रखना हो यह सवाब दो साल पहले कहीं आपको ऐसा लगे कि हाव मेनी तो आ गया डवल्य वैज सब और इस्टुडेंट आगया आपको करता और इजारेन को बदल देते हो वाजबर में गलत है कि क्या होगा क्यों क्योंकि बाक्त में करता कौन सा है कि कोई भी ऐसा सेंटेंस जिसमें करता नहीं होता है ऐसे सेंटेंस को निर्मार्ण करते समय उसमें आप दियर से बाक्त को प्रारम्द करोगे और उस बाक्त में दियर का कोई अर्थ नहीं होता है बिलकुल निस मैं कहता हूँ दियर इस ए पीस ओप चौक इन माई पॉकेट मेरी जेव में चौक का टपना है अब यहां दियर का तो वहां थोड़ी होगा कि मेरी जेव में वहां चौक पड़ा है मैं कहता हूं डियर आठक एट्टी इस डेंट्स इन माई-क्लास मेरी कप्चामैं असी विध्यार्थी हैं क्योकि सेंटेंस में तुड़ी होगा कि मेरी कप्चामें वहां असी विध्यार्थी हैं भरशात बो हो रही है sentence क्या होगा है और साथ हो रही है बिलकुल भी सैंटेंज में जदि करता ना हो तो ऐसे sentence का निर्मान करने के लिए hair dear या it करता के रूप में लेते हैं जब की उसमें hair there या it का कोई अर्थ नहीं होता है और ऐसे sentence को आप hair या dear से प्रारण नहीं भी करते हैं तो dear students एक और है sentence निर्माण करने का है है जैसे ही यह topic होगा इसके बाद close कराते ही तुम्हें रूल्स पूर ट्रांसलेशन और अंग्रेजी बोलने के तरीके हैं किस प्रकार अंग्रेजी बोलते हैं वो इसके क्लॉज के बाद इसके बाद क्लॉज क्लॉज के बाद बोले आपको प्राणम करते हैं प्रावबम यही है का अंगरी जी कैसे नहीं है आप बस में जा रहे हों कोई विल गया अंगरी कैसे नहीं बोलो भी लेकिन तब तक इसको पढ़ाते हुए उसको पढ़ाते हुए मैं बहुत सारी अंगरी जी बोलता जा हुआ तो मैं खोड़ासा जो ग्रेंट सीलता है वह कि क्योंकि टेंस आपने सीखे हैं और फिर भी आप सोचते हों आपस में बात करते हैं रोजाना वो तो किसी भी टेंस में नहीं आता है कहां जा रहा है यह यह बड़ा प्रोब्लम और सही है यह किसी भी ग्यान को यदि कि आप इस्थाई बनाना चाहते हो उस ग्यान को अपने दैनिक जीवन में जोड़ लिजिए यू विल नेवर फॉर्गेट दनोरेस आप उस ग्यान को कभी भूर नहीं सकते हैं दैनिक जीवन में जोड़ लो आप मुझे मत बताना लेकिन घर पे जाकर आप गणना करना कि सोबैसे स्याम तक हिंदी में तुम जिस किसी से भी बात करते हो कितने सेंटेंस का प्रियों करते हो और उन में से कितने सेंटेंस लगवक एक जैसे ही हैं और अगले दिल खिर्वनी सेंटेंस को हम भी हो करते हैं का जा रहा है तो पाता पर आप से अमने बहुत चीजें सीखियें अमने जीकित बहुत चीजें हमने सीखिये ना किसी होज़ानर पताते हैं और पर पाला निताय यह बताते हैं लेकिन आपने से ै हुआ हमें यह मैं हमें चीम्ता को आप जिखनी में जहेंगे हैं फिर देखिए आप बहुत जल्दी जल्दी सीख होगे और तुम बाहर की चीजों को पहले सीख होगे घर में आरके प्रेजुन खा पकना सब्सक्राइब हो जाना और इंदी की पात करके दिन्दी में भी जाते हैं तुम बहुत से सेंट्रेंसेज को अधस्पचिये काईते हैं मताब है अधस्पचिये हिंदी है जलो विठीका काईते हैं विठीका हिंदी है भाई है ना बहुत सब्द है ऐसे हिंदी अंग्रे जी वां सब्दों को बोलते हैं उनका हिंदी हम नहीं जानते हैं उनको क्यों बोल देते हैं अंग्रे जी में मांचिस को बोलते हैं दिये सलाई होता है ऐresource मगेंजके ने फोट आप्टेए hell खेलते हैं किरकेट वाइंजिमोड होता है को डिए और लगाड़ी के लोगपक काइम नी तो लेकिन तो रोजाना बोलते रहते हैं धीरो सून बहुत कम बोलते हैं जीरो सब्द अंग्रेजी का भी नहीं है लाइटन वासा आगा जैग यागो बहुत सब्द हैं ऐसे जिनको नहीं चाना है और बहुत सब्द है जिनको रोजना बोले हैं लेकिन क्या मितलब यह नहीं है है तो यहीं जी मताना चाहता हूं बहुत लंवी चियरो म सब्स nell week कि यो यह उप 420 232 नहींट आटफेंस है को जो टीचर से आप बात कर सको इंग्लिस ए अपने मित्र से बात कर सको है वे तो हम पहले ऐसे सेंटेंस ही इन पर आरम करते हैं कि पहले अंग्रीर से बात करें आपके जियों और वी ऐसे सेंटेंस लिखा रहे तो यह से लिखा लिखा दिये यह लाम आप तक आम ना खाए भूट रूकर्स ऐसे बढ़ जा है यह बड़ा प्रवलाम नंगी सिखाई रहे हैं खाल वेनी के साथ हम खुम्मक्ज के साथ में दूसरा सब जूरी सेंका जुड़िविक रहती है वह आपको लिखनी है इसके बा currently करता कुण है देयर अभत ने हम अभी रहते है डियर को हेर मेंушनें के उसके जाए कि देयर को हेर में नहीं मतलें कि दिसको तो दैट मजलते हैं लेकिन दैट आ गया तो दिस मत कर देना इस नहीं होगा और किसम मतलेंगे वर्प क्यों क्योंकि यहां इस डेंग्स दोबचन पहले से लिखा हुआ है अब आगे यह बताएं कौन सा पर्शन है कि अरं क्या है इस टुरेंड विद्यार्थी अब विद्यार्थी दोनों आते छात्र और छात्र इस त्री है अब पुरोस है क्या आप लिखोगे इन घर लिखोगे या इन लिखोगे पताएं कि अच्छी लिख दिया कवड़ा क्यों है इन हिज और लगा के ना लगे एक लिखेंगे तो भी सही है गलत इन हिज हर और क्लास का क्या हो जाएगा कितने विख्याकियों का साइए प्लीज आपने बनाएं नहीं जाएगा कांगल तिकी है किदर से एक और एक दो और कोई तीन और तीन श्रह साथ आठ तीब नहीं अट वक्तों से काम चला ला तो उन जिकलते एक और व्यविख्याकियों और वास्योंगी लड़क्या है उन्हें कहांगल तिकी है यह आप स्वेंग देख लेना जहांगल तिकी उसको समझत समिष्या है तो पूछिए यदि समिष्या को ने पूछोगे तो आपकी वो समिष्या ही वनी रहेगी समाधान कभी नहीं होगा अगला नियां लिखिए रूल नमर छे रूल नमर छे लिखिए यदी आरवी में प्रिजेंट या फ्यूचर टेंस की बर्व हो विए आरवी में प्रिजेंट या फ्यूचर में अंग्रेज बोलूँ पर प्रिजेंट या फ्यूचर की इस पहले बोलूँ पर कि बोलनों पर जाता है कि कोई प्रॉब्लम आ जाती है वाई एक बच्चे ने सवाद पूच लिया था किसी अध्यापक से किसाफ नैटूरे माने का हुए मास्टर ने सब दिक्स्नरी खंगाले पर वो नैटूरे ना मिलें मास्टर पिर वो ली ना परेशान करें वाले वाले बाहर बाले चल बाहर चला गया तो दूरे वाले कि प्रिए अध्यापक परेशान हो गया वहां वीतर बला गिंपे के स्पेलिक का हुए और साफ एन इन टी यू आ है तो यह बड़ा कॉबलम होता है और इंडियन स्मूर्स में तो यह है हाँ दिकलियो यदि आरवी में प्रिजेंट या फ्यूचर टेंस की वर्ग हो तो आरएस के टेंस को नहीं बदलते हैं तो आरएस के टेंस को नहीं बदलते हैं लेकिन आरवी में पास टेंस की वर्ग हो लेकिन आरवी में पास टेंस की वर्ग हो तो आरएस के टेंस को तो आरएस के टेंस को रूल नमबर चार के अंसार बदलते हैं रूल नमबर चार के अंसार बदलते हैं लेकिन लेकिन और लेकिन और लेकिन आरएस में निमने फैक्स आरएस में निमने फैक्स पोस्ट आपने को तक्त होते हैं निमने तक्त या फैक्स होते हैं तो आरएस के टेंस को नहीं बदलते हैं लेकिन आरएस में निमने तक्त होने पर पर क्या बलाता मैंने आरएस के टेंस को नहीं बदलते हैं में चाहे चाहे आरवी में जैसा जो विचार रखेंगा वैसी तरष्टी पंगाएं इस दामाइट सुर्ट इस दो मिचार होंगे तुम्हेरों को साटने बहुत पुरी नजर आए मेरे मिचार अच्छे हैं तो इस साइट दूमें बहुत अच्छी नहीं जाएं अब में चाही बोट रहा हूं तो तुमको चाय की आगा तो तुम्हारे मिचारों वह है चाय कुम्हार मिचारों है कि अधियर एपिशोल इन मावार मावार में घड़ना है कि दुरुणाचार यह ने पांडवों में सवस्वड युदिष्ट्र को और दुर्योदंग को बुलाया था और दुर्योदंग से कहाता कि तुम अस्तनापुर समाज में जाओ और एक अच्छा आग्मी जूल के लाओ और युदिष्ट्र से क्या काता तुम उसी समाल में जाओ तुमें बुरा आगी दूल के लाओ बट दे बोथ रिटर्ण इंप्ती हैंडे लेकिन वो दोनों खालियात लुटा है क्यों कि दुर्योदंग का विचार कैसा था बुरा बाकु अच्छा दिना में लुक्सा बु अगयों एक तो फिचार पर स्रेष्ट बनाए है विचार फ्रेष्ट होंगे सब तो स्रेष्ट आदर आन्य कुछ नहीं कि जीवन बहुत भयानत भी है और जीवन बहुत अच्छा हुए आप इसको कैसे सिलेते हो कैसे समझते हो ऐचा प्ल्लकु साब इसको आई क्या कहते हैं, निम्न तक होने पर RS के टेंस को नहीं बदलते हैं, चाहे RV में कोई भी टेंस दिया हुआ हो, चाहे RV में कोई भी टेंस दिया हुआ हो, नम्मर एक डाले रोमन संक्यामर लिखिए, यदि RS में इस प्रकार का बाक्त हो जो यूनिवर्सल्ट रोथ या एटर्नेर्ट रोथ वाला हो, सार गौमे के अस्तर्वकार एक सब्सक्राइब हो, केबल स्ट को पॉइंट को लिखना ही जरूरी नहीं है, यह समझना जरूरी काई ते केंए, हम साव लौ में आठ वी टे पढ़ते आए, सार गौमिक सब्सक्राइब को अतना आसाल नहीं है, सुनिए लिख लिया ओट, जैसा की सब्सक्राइब है, सार्व भूमि संपूर्ण भूमि पूरी प्रत्वी पर एक जैसी बात हो पूरी प्रत्वी पर एक जैसी बात हो वो क्या कहलाता है और सर्व कालिकता मतलब तीन काल होते हैं प्रजेंट पास्टॉर तीनों ही कालों में जिस कारिये पर प्रभाव नहीं पढ रहा है मान के चलिए बूत कालिक किसी काम पर प्रभाव नहीं डाला पांप सो साल पहले बाड ऐसे ही थी एक चार साल पहले था जो अज बहुत हैं कि इसे बाड कि अधसे रहे λोगे तक साल बाड नियों था और हरा यह तो कि और गर्मियों में चल रहा था पूट जा да मतलब कामबंद हो गया क्योंकि बातें बरतमान तक आप होंची और 22 से फिर चालुए जा है कहने का मतलब इंसान इसको इंटरफेर कर रहा है लेकिन ऐसी कोई बात जो जिसको इंसान इंटरफेर नहीं कर सकता इंसान तो इंसान प्रिकरती भी जिसको इंसान इंटरफेर नहीं कर सकती वो कहलाता सर्व कालिक सत्या सार्वामिक सत्या समझ में आई जैसे सर्व सार्वामिक का मतलब है सूर्य पूरव में उखता है अब जापान चले जा जिसको सूर्य उद्धे का देश कहते हैं नार्वे जाएंगे मद्दरात्री के सूर्य का देश जैते हैं अब वहां जाओगे सूर्य वहां भी किनर से होगेगा पूरव में अब दक्षे मों बागजा तब भी आपको सूर्य पूरव में ही उखता को मिलेगा अब किसी भी देश में चले जा सूर्य कहा हुटता है पूरव में क्यों इस सारों सब बात है पर इमेन प्रस्ट करेंगे क्यों हो गए पूरव में कि अग्यों है अधर पड़ी आधर कर देशा कि लास टेंट से इलेवंथ में प्रमोट वेव इतनी चीजों को भूलो मत बहुत नहीं क्योंकि आगे चलकर के भूगोल के बिना आपकी विज्ञान अधूरी है कि यह ध्यान रखरण है गोगोल में जो घटनाय गत्ट होती है जो घटनाय आपने पढ़ी हैं वह सब घटनाय वह चीजें आपको फिजिक्स में पढ़नी पढ़ने और गुगोल ने जो प्रकरती की चीजह है चाहें वह आपकी बायोडारसिटी जैने विवित्ता बगरा परियोवन कुछ भी हो आपको विभ्यान में पढ़ना पढ़ना पढ़ने लिए बोलो मत चीज केंदर फ्रक्शेपन केंदर है तटीज दवन है कि वहीं केंदर बनाया गया थो प्रक्षे पढ़के वहीं क्यों बनाए गया था है कि यह फिजिक्स की चीज़ें है इनको दिमाग में प्रत्वी के अंदर गुरुत बलोता है और बहुत पावर्फुल होता है कि वाधर के नागर को पावर्फुल हो आकास में बातल है प्रत्वी जात थाकत भोजी है है हुआ है यह तुम्हण कह रहा हूं है उसनक अपूस्त होगा इसलिए नहीं गिर रा फोई तो मैं कह रहा हूं बातल करनाए गर वह पर थे प्रत्वी कुंक्त पितार गर निचीज़ प्रवाव प्रवाव नहीं प्रवाव नहीं पड़ सकता जैसे की दगंगा फ्लोज इंटु दब्यों पंगा गंगा नदी बंगाल खाड़ी बहती है अब इस पर प्रवाव आगो आज से 500 साब पहले भी गंगा नदी दीछ सबसे माधी चांगा बनाती है यह यह बंगाल खाड़ी जाती है और रसे भावंगा देश में इस ब्हांपत्र नदी आती है और इस से गंगनदी में यहां भावाज़ादे मिल जाती है इसके जस्त बाठ ऐस बाण जहने मेहने नाम नाम से नामी जाती है जो भावाज़ा देशन है हॏमफी बाड़ वर्ण बनती है और विस्वका सबसे बाड़ गरष्ट देश कुन साizo reasonably लुआ इनकिता बाण जहन के तो यह अब ऐसा तोड़े में जाकर के बंद कर दो बटन दवादा हूं ठीक अब जैसे पंगा बंद कर देखे एक अच्छार बरसों ने दो अच्छार बरसों ने पांक सो बरसों ने और आने वाले बर्स भी इसके कारिया पर कोई प्रवाब नहीं डालेंगे वो क्या कहलाता है स को बदलेंगे सेटन्स वा गया गंगा लगी बंगार झाली है गिरती है तो ऐसे सेंटेंश को नहीं बदब सकते गंगा नढगा झालीं बैती थी मतल्ता अब ना वहारा है वह अब है नुआ इसलिए उसके टेंस को चेंज नहीं करेंगे फर्स पर सेटेंट में नहीं करेंगे लिए बात नहीं भाईया जी ए भाईया नहीं जर्सिवारे नमर सेकेंड लिखिए इसमें आप लिख सकते हो है वीच्वल आगत अमसाल होने वाला कारी है यहां लिख सकते हो नेच्वरल एक्टिविटीज स्वाभाविक गत्विदिया स्वाभाविक गत्विदिया नम्मर तीन मैट्स या साइंस पॉर्मूला गड़तिया विज्ञान का नियम गड़तिया विज्ञान का नियम यह बदलते दोड़ी है मैट्स मेंटली अफेक्टिग कीचीर घराशंदा इट्डंस मान से लुक्षट अज्यावः जो बच्चा माफचान पढ़ेशान का जैसे गौड की बुखो में गजेंडरेटर बनाने वाले ब्रह्मा थी, ऑप्रेटर पालग करने वाले विश्मु थी, डेश्ट्रॉयर नास करने वाले, सिर्शन करने वाले गौड आपने दो चीज पढ़ी होगी, एक तो मैथ पढ़ी होगी, एक पढ़ी होगी, आपने मैथ, ज्यान दीजिए बच्चो, मैथ जो है, वो अमेरीकन इंग्लिस का वर्ड है, यह ब्रिटीज इंग्लिस का सब्द है, अंग्रेजों की अंग्रेजी का, यानि बृतेन की अंग्रेजी का सब्द है, मैथ, और अमेरीका का कुण सा है? जैसे पढ़े होंगे आपने कलर, कलर, मेन दिल और बताये थे खोड़ा सा, सेंटर, सेंटर, पढ़े, नहीं पढ़े, कपचा 10 में पार्च बढ़ा था, ओलिवर गोल्डी स्मित का, एलजी ओन दाथा पागल गुत्ते ग्रत्व पर सोगी, उसमें फिर बताया था, N-E-I-G-S-B-O-U-R, और N-I-G-S-B-O-R, उसमें नैवर की स्पलिंग यह दी हुई, ज़कि हमने कौन सी अगलत देजिए, यह अगलत नहीं यह भी, यह ब्रिटेन का अंगरे जी का सब्द है, और यह American English, और यह British English का है, यह भी पढ़ाया तो में ध्यान होतों, C-E-N-T-E-R यह किसका है, American English, और, C-O-L-O-U-R यह British English का सब्द है, C-O-L-O-R यह American English का सब्द है, लेकिन इनके इसको बोलते हैं कलर इसको बोलते हैं को बोलते हैं को जी मैं क्योंकि अमेरिका निंगलेस हमें आज साइलेंट नहीं होता है यह बिटिस इंगलेस के सब्दों को द्यान दीजिए कोई वी सब मैं बहुत चीजों को बताते जा रहा हूं 11th class है जो कुछ दमाग में आता है साथ चीजों को बताते चलो बच्चों को अंग्रे जी के सब्द किसी भी सब्द में आर आता है और आर से पहले कोई स्वर है और बाद में है जेंजन्च या आर से पहले कोई स्वर है और आर उस सब्द का अंतिम अक्षर है उस सब्द में हम आर को रह के रूप में उच्चारण नहीं करते हैं इस सब्द में हम आर को रह के रूप में नहीं बोलते हैं पर आपको बता चुका हूं भी आर डिवार कभी भी बर्ण ना बोले है वर हम तो बर रहे ना बोले रहे तो पार्टी के बजाए सब बोलता पार्टी और आप ऐसे बोलेंगे डायक्ट मिन पार्टी मत बोलो पार्टी रह की जगे जीव को गोल कर लीजे तुछ जी आर से पहले यह दिया गया है यह क्या है स्वर है और आर के बाद में यह क्या है वेंजन यह थोड़ा सा फर्क आपको ज्यान रखना है कि इसे एसे यह को टीचर के वजा टीचर और एतिशर आप मस्ट नॉट मस्टर सही अक्षर हो ऑब सही अधि उच्छार करते हैं तो सही उच्छार करते हैं एक को आर तो फो और नहीं को समझे आर से पहले कोई स्वर है और आर किसी सब्द का अंतिम अफशर है या आर के बार में कोई विंजन है जिसे की बर्ड में पाट ही है ठीक आगे जलते हैं गड़त या विज्ञान का नियम कभी बदलता नहीं एक टू एंटू में खुर दो दो चार होते हैं किया उछका और लोगे अभी आप इसकों बदलोगे दो चार उते ही क्या हो जा करना बसक्ति होते हैं घृए अब नहीं हो जाए अब एले दो दो तीन होते थे अब दो चाल होते हैं परस दो दो पांस हो जाए नहीं साइंस फॉर्मूला यह भी कभी नी बदलता है बिल्कुल नहीं बदलेगा रिज्ञान का जो नियम है वो बदलता नहीं आइस चेंजेज इंटू बदल बदल जाती है जब यह उसमा प्राफ्त करने हैं यह सबता है विज्ञान तो नहीं हो वाटर बॉइल्स एट हंड्रेट डिग्री सेल्सियस एंड फ्रीजेज एट जीरो डिग्री सेल्सियस पानी सो डिग्री पर उबनता है और जीरो पर जमता तो यह किसका नहीं हो जाड़े पर नहीं है तो यह विज्ञान का नहीं है पानी सोड़ी उबलाओ और जाड़े पर रहें यह आप मार नदबह पर यह नहीं है ऐसा नहीं है नंबर चार लिखिए रडीशन और कस्तम्स लिखिए परंपरा और रीति रिवाज रडीशन माने परंपरा कस्तम्स माने का क्या हुता है त्रीति रिवाज यहीं बदलते हैं है बदलते हैं क्या जी आजी बोलो आजी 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 हाजी ओकाओे स्क्राणी किर जी आजी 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 कहता है निंगैं क्यार माllesनी हाज आजी आजी तर्णवाद आधी प्रेडिशन और कस्टम्स पाते नहीं ये बदलती नहीं कोई भी प्रत्था कोई परमपरा हमारे समाज में बहुत बर्सों से चली आ है आप उसको बदलने सकते जदी बदलने का प्रियाज करेंगे घंगा मोंगा भाई यह सकते हैं बदल नहीं सकते बदलोगे तो प्राउदर और यह मैं आपको पढ़ाया था उससे में बता दिया था अपवाद संसार में प्रतेव चीज का मिल जाते हैं तो जैसे कि कोई भी सेंटेंस आता है पुराने समय से चलता हूँ आ रहा है हिंदू अपने मर्दों को जलाते हैं अभी परंपरा है अभी तोड़ी है किसाब अभी परंपरा बंद कर देंगे और कल ते टान में लगए ऐसा कुछ है मुस्लिम्स इस्पीक दवर्ड तबूल एट टान अब निकार के समय कभी तोड़ी जा सकती है क्योंकि कितने ही समय से बाते हैं यह चली हुए यह अलग बात है कि जैसे जैसे समय निकलता जाता है तो परंपरायण आप साथा पेंट साथ पेंचे थे अब जाब हम जीन्स पहलेगो तो बाले को जीन्स पहरेंगे तो वेकार स्कूल ही था यह था क्योंकि सामानिक रश्टिकोण ऐसा ही था बात है नहीं और अब जो बाले जीन्स ना पहर है वाई का इसा वो प्राचीन पाल को कि आप समात के साथ नहीं हुए बातरी मैं जो समझा रहा हूं मैं पूर्टी तो समात की ऐसी चीज़े एकदम से चेंज नहीं होती उसमें समय लगता है सब्वता को चेंज कर लेकिन कल्चा संस्कृती यह चेंज नहीं हो सब्वता अलग है और संस्कृती संस्कृती हमारी प्राची विवस्ताओं से जुड़ी बिलेते हैं संस्कृती की जड़े बड़े गहरी होती है लेकिन सब्वता आज ऐसी है आज कल ऐसी होगी किस तरह मानव जीवन जी रहा है कि पहले सब्वता ऐसी थी कि लाटी डंड़ों से लटे ऐसी ही मूवीज फिल्में भी ऐसी ही बनती थी बीच में फिर योग बदला तो मूवीज फिल्में भी ऐसी बनी कि बंदुकों से गोलियों लड़ाईं अब समाज ऐसा है तो बस बटल लवाते लाज तो यह समाजिक सिस्टम होते हैं लीद्रिवाज और परंपरा कभी बदलते नहीं हैं आप सेंटेंस को ऐसे नहीं लिख सकते हो हिंदू बट देयर डायट्स को हिंदू अपने मुर्दों को जलाते थे आप ऐसे लिख सकते हो जलाते थे मतला अब भी जलाते हैं क्या अब भी जलाते हैं हाला कि पहले यह अलग ट्राडिशन्स थी पहले भी पवन्द, दाव, अगनी और जल्द, और भूमी चार प्रकार की चीज़े थी पहले हैं अब एक ही ही है लूज की बाता है पहले लोगों को टांग देते थे वर्दों को पेड़ों पर टांग देते थे जिसको पक्षी जीव जनको ऐसे पक्षी वगर उसको खादाते थे उनके बोज़ती पूर्ती हो जाय करती है है और जमीन मैं ऐसा करते हैं तो जमीन के अंदर वी जो की टो इंते गॉते होंते बोड्यबी को नस्ट कर देक उते उनक zwar जल में दियए कि जलिए जीवों का भूजन बनता है और ऐसा धालू जनता में लिखा हुआ है कि हो लेकिन डीडिस हमें बदला अब जनता इतनी एगी पेड़ कम पर के जनता जाला मत रही अब इस लटकाएंगे जनता वैसी डरेगी पहले तो इस तरह की चीज़ें जंगलों में हुआ करती जनता कम है जंगल बहुत बीहड होते थे वहां ऐसा करते थे लेकिन अब चाहरों कंका तंत नजर आएंगे इतनी जनता में भीड़ बहुत है पेड़ बहुत है और जो क्या कहते हैं जो बनी करने वो खतम हो रहा है दी फॉरेस्टेशन हो रहा है तो वहां इतनी जमीन बग लग गया था तो यह चीज़े इंफरीदी चेंज होती यह बात की बाते हैं इनके वारें पर बात कर लेंगे क्योंकि तुमारा पार्ट है इंगलिस में पहले बहुत सांदार पार्ट है मिस्ट के फैरो राजा उनके बारे में थे अंग्रेजी का पार्ट बता रहा हूं मैं तुमारा NCRT का पूर्स है ना तो पहले वो पार्ट था उसमें अब वही पार्ट बढ़ा जाएगा पिछ्री बार्ट पर पार्ट थे उनके बार भी बता रहा हूं तो अब उनका लाम का विजन दो अज्जा की इस पार्ट था लेकिन आपके लिए NCRT में एक पार्ट है मि मिस्ट के पिरामेट इठको प्रणा मिसर के राजा थे वो अपने आपको ममी में इसमई मनफें के करता है यह वर। और आज भी जो बहुत जादा पैसे वाज लोग है नो बहुत जादा आज भी अपने डैड बोडी को पर्रक्षित ममी में रखवा रहे हैं उनको लग रहा है कि मानव सब्वता किशी ना किशी दिर ऐसी जगए पर पहुंच जाएगी जब इनसान मरत इनसान को भी जीवित कि हालांकि टैटल गोट रही है कि अबड़ रही कर सकते हैं टीश चालीस सेकेंड के रही है तो नहीं टीश चालीस सेटेंड जीविवेड़त कर सकते हैं ऐसा है अब है लेकिए इतना और उसम बहुत जादा पैसा खरता वो मुझे नहीं पता हुआ है उसन पैसा जाता खर्च होता है केवल बहुत ज्यादा काम के दो ज्यादा पैसे वाल हो गए उनकी प्रक्तू कैसे हुई ये जानने के लिए उनको इस टेक्नलोजी का वही उप्यों करते हैं हमारे तुमार लिए चीज अद्लब नहीं आसां है लेगी एक कहावत हैं साइन्स के विध्याद की हो साइन्स के चेत्र में बहुत ज्यादा रुचिरफ हो लेकिन जनरल अवेरनेस की चीजों को साथ में सुनते जाओ सुनते जाओ अब विध्याद में उस्याद हो दिया आप कोई बड़ी बात ना है क्योंकि विध्याद तुमने चुन ही उसमें तुम उस्याद हूंगी यह जले पी रखिये गुलाब जामन को चुन रहे हो कि कौन सी जाला कावशा उन्हें जाला तो आप चुन रहे हो उसको उसको जाला कारें तो कोई बड़ी बात हो रही है वो तो तुमने चुना है लेकिन आप अंग्रेजी और हिंदी में इंटेलिजेंट हो यह बहुत है क्योंकि यह आपने चुना नहीं है इसको तम आप उपर डाल रहे हैं किसी में त्यार्ट को चुना है और आप उसमेरी उस्यार ना है तो पर यह तुमाई को रहुता है लेकि यह कहां अग्ध और और अग्वाले पीजिए इन्वेंशन और डिस्कावरीज इंवेंशन और डिस्कावरीज जिक्या आविस्तार और खोश्च ज्यान रखना विद्ध्यार्टियों इन्वेंशन अलग होता है डिस्कवरीज सब्दला बोता ना कोई भी चीज जो पहले से ही इस संसार में मौजूद है और आप उस चीज का पता लगा रहे हो तो वह कहलाता है खोज दिस्कवरी जैसे की बास्कोटी गावाने 1498 में भारत की खोज की थी काली कट बंदरगा मुंबई के पास बंदरगा है बहां आया था कोलमबस ने अमेरिका की खोज की थी बिजार भरव मार दी हो का जानुराज वो खतरना वोई भाई कोलमबस अपने देश से बारत की खोज करके गया था अब वो इत्कुन आया को उल्टो जले वो प्रत्वी गोल उल्टो जले वो अमेरिका और वहां से आकर के फिर बताया था कि मैंने आपकी खोज कर लिए दो तीन उसाल बात पता जूर बोल रात है अधी आप जानते थे लेकिन वो नहीं जानते हैं आप तो जानते थे हैं क्योंकि आपका जन्म चौरह सत्तर नुवा था लेंके उसका दान नहीं हुआ है खोज का मतलब है मैं तभी तो एई तभी तो इसको खोज नाम दिया है दिस्कवरी इन्वेंसल नाम नहीं थे हैं क्योंकि हमें तो पता है हम बारतिये हैं लेकिन उन लोगों को नहीं पता था उन्होंने इस नए देश की खोज की थी नया देश का मतलब अभी ऐसक अभी हो सकता है अभी कोई ऐसा दीख हो जहां तक संसार का कोई व्यक्ति नहीं पहुचा है और संसार के बहुवलिक जो जोग्राफिकल सीन है बहुवलिक बिसुपटल है ग्लोबल सीन है वहाँ उसका मानचित्र का जिक्र नहीं है और यदि आप उसकी कोज करते हो तो इसका मतलब अबी 1408 मैं से पहले कोलंबस से पहले आप विस्पो का मानचित्र देखना आपको विस्पो का मानचित्र अलगी मिले का कोलंबस के बाद मानचित्र देखोगे अलग विकर अब ने तो यह कह रहा हूं सही तरीके से पूरा प्रिस्पो का मानचित्र तो 19 वी 20 सदी में भी नहीं आया था स्वेंट जर्मिनी का ताना सा डिक्टेटर एडो विक्टर ने यह का था कि मुझे बिस्पो का मानचित्र सही ने तो पूर प्रिस्पो को बिलान बनानगा उस समय तक भी पूर हुरा प्रिस्पो का मानचित्र सही नहीं तर्व उपता ही नहीं था किधर क्या थि यह सबहूं हो भाई नो भाई है और बैस कुए है तो आगे फोगर में कैस किना आट उमूरड ला मतलब ठोड कॉल अब यह थोड़ी है कि हम ने पतों ना हमार बेंस हते हैं बेंस हो पतों मैं बेंस हूं लेकर नोगोगी तो ऐसे ही जिनी हमाज देते हैं किसी प्रॉब्लम ही है कोई बत्ता मुस्के तो पूझ आप पूचा है तो मैं असने बात नहीं कह रहा हूं कि भोज का मतलब है पहले से ही है पहले से ही है लेकिन वो बिस्व की नजर में नहीं है लेकिन स्वेम मतलब एक ब्यक्ति को भी किसी चीज़ के वाले नहीं पता है और वो उसने बहुत सी चीज़ों को मिलाकर बनाई है निर्माण की है वो कहलाता है इन्वेंटी जैसे थॉमस एल्बा एंडिशन इन्वेंटेड बल्ब इन अमेरिका अवेरिक ने अमेरिका में किस ना विसकार तो पहले बल्ब नहीं उसने आविसकार रहे हैं जैसे की सर आईसेक यूटन ने वताया था क्या ग्रेविचर पाव तो यह पहले से नहीं पता था नियूटन सेव के नीचे बैटा हुआ था सेव उपर गरेओ अब मैं हो तो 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 सेव ठाला तो यहां तक आज ता बात आती ना लेकर नियूटन में सोचा था कि सेव नीचे क्यों गरेओं और मेरे भाई यह बात जब उसने जनता से बूची थी बताई थी इसकी जिग्या साथी तो लोगों ने उसका मजाब उडाया था पागलाई तो यही तो पूजरा है कि सेव नीचे क्यों गरा है ना लोगों ने उसकी हसी उडाय थी लेकिन फिर उसने अपनी बात को डंग से कहा था कि आप अब अबस क्यों रहे हो मैं सही बता रहा हूं शेव नीचे क्यों उपर गना गया हो उसने कुछ तो है तो लोगों उसका ब्रोध किया था कि बैट आगा तो तुने का देर रह है और तब लोगों को बता थी सक्त का यही निया होता है मेरे को मेघर यदि आप सक्त हो तो लोग हसेंगे आप लeg Inspy अ農िकिना सक्तаюсь पर अड़े हुए हो तो लोगा आप अब रोध करेंगे और फिर भी आपने सप्त की रहा नहीं चोडी तो अंत्में सक्त को सक्त मान करक ये शक्त का नियों होता है। उसने गैलियों ने दूर्विन का विस्तार किया था और उसने दूर्विन से बताया था कि प्रत्वी सूर्य का चक्कर लगा था। गैलियों से पहले ये था हमारे समाज में कि सूर्य के सूर्य परत्वी का चक्कर लगा था। कि शूर्य इधर ने हो गए और चक्कर लगा के इत्कुई यह किसका चक्कर लगा रहा है लोग ऐसे मानते थे लेकिन गैली लोई इस बात को कहा था तो राजा ने कहा था तुम समाज ब्रह्म पहला रहे हैं क्या सबूत है तुमार पास और उठा करके उसको जेल में रहा था उसके दस वर्ष बाद कौपर निकस ने इसको सप्दन को सही धराया था और उनको बताया भी था इस तरीके से ये प्रत्वी सूर्य का चकर लगा तेना की सूर्य आप तब जाकर उसको बाहर निकाला था जेल से दो बंड़े बार नहीं रहे हैं कि समय आगया है लिए उधा तर टीचर सेट तर टीचर सेट शेंपल कॉमार इनवर्टेट पॉमा लगाओ हाँ जी शेंपल कॉमार प्र इनवर्टेट कॉमा लगाओ के लिखिये तब मून दब मून दुन माने दब मून मन चब दो मूनमा पचांव नहीं दा सम वाद सुर्योग ऐस जोड शेंपल मने खुब ऐस जोड शेंपल मने खुब और इससे पर दी लग जाता है तो दी शन वने जांद The moon gets her light हर लगाएंगे ज्यान रखो क्यों लगाएंगे मून के लिए हर ये कल बता हो अभी समय होता है The moon gets her light from the sun The moon gets her light from the sun मतलब चन्द्रमा अपना उजाला सूर्य से प्राप्त करता है इनवर्टे को बंद कर लो